नमस्कार, the Nagari news की खास पेशकश Digital bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं ललित वर्मा। चलिए रुक करते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। गृह जिले में नजदीक स्थान पर नियुक्ति नहीं देने पर हाईकोर्ट ने शिक्षा विभाग के अधिकारियों को पूरा रिकॉर्ड सहित 10 दिसंबर को अदालत में तलब किया है। सुनवाई करते हुए जस्टिस समीर जैन ने राहुल व अन्य की याचिका पर आदेश दिए। अधिवक्ता राम प्रताप सैनी ने कोर्ट में बताया कि अधिक अंक और मेरिट होने के बावजूद भी उन्हें गृह जिले में नियुक्ति नहीं मिली। कम अंक और कम मेरिट वालों को वेटिंग लिस्ट में उनके गृह जिले में नियुक्ति दी गई। कोर्ट ने सरकारी अधिवक्ता से पूछा कि वेटिंग लिस्ट व कम अंक वालों को नजदीक जगह नियुक्ति और अच्छी मेरिट वाले अभ्यर्थियों को दूर लगाना किस नियम के तहत किया गया। अब सभी मामले जो शिक्षक भर्ती, पीटीआई भर्ती और अन्य भर्ती से जुड़े हैं, सुनवाई 10 दिसंबर को होगी। प्रदेश में बीते कुछ दिनों से दिन और रात का तापमान मिलाजुला दर्ज किया जा रहा है। हालांकि इस दौरान अधिकतर जिलों में दिन के तापमान में हल्की गिरावट दर्ज की गई है, लेकिन दूसरी ओर रात के तापमान में हल्की बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। राजस्थान में बीते 24 घंटों की अगर बात की जाए तो सर्वाधिक अधिकतम तापमान बाड़मेर में 32.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया तथा न्यूनतम तापमान 6.6 डिग्री सेल्सियस फतेहपुर सीकर में दर्ज किया गया। मौसम विभाग के अनुसार अगले कुछ दिनों तक मौसम इसी तरीके से बने रहने की पूरी संभावना है। बीकानेर पूर्व से विधायक सिद्धि कुमारी के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। विधायक सिद्धि कुमारी पर धोखाधड़ी और रुपए के दबाव डालने का आरोप लगाया गया है। जयपुर की Messrs Golden Triangle Forts and Palace के निदेशक ने यह मामला दर्ज करवाया है। इसके साथ ही सिद्धि कुमारी पर महिमा कुमारी पर रुपए ऐंठने के आरोप भी लगाए गए हैं। ये पूरा मामला होटल लक्ष्मी विलास के संचालन से जुड़ा हुआ है, जिसमें होटल खाली करवाने और 10 करोड़ रुपए मांगने के आरोप लगाए गए हैं। निदेशक की ओर से बिछवाल थाने में मामला दर्ज करवाया गया है। जैसलमेर के सोनार दुर्ग से पत्थर गिरने का सिलसिला लगातार जारी है। एक बार फिर से सोनार दुर्ग से बड़े बड़े पत्थर गिरे। पत्थर गिरने के साथ ही इलाके में हड़कंप मच गया। आपको बता दें कि अगस्त महीने में बारिश के दौरान सोनार दुर्ग की दीवारें खिसक गई थी और इस एक बार फिर से पत्थर हटाने के दौरान पत्थर गिरने की घटना सामने आई है। हालांकि सोनार दुर्ग से पत्थर नीचे गिरने से किसी भी प्रकार की कोई जनहानि की सूचना सामने नहीं आई है, लेकिन लंबे समय से पत्थरों को हटाने का काम पूरा नहीं होने से अब क्षेत्रवासियों में काफी आक्रोश है। आज राजस्थान विश्वविद्यालय में एथलीट मीट 2024 का शुभारंभ हुआ। इस दौरान स्पोर्ट्स बोर्ड सचिव डॉक्टर प्रीति शर्मा ने बताया कि राजस्थान विश्वविद्यालय स्पोर्ट्स बोर्ड खेल परिसर में राजस्थान विश्वविद्यालय की कुलपति प्रोफेसर अल्पना कटीजा की अध्यक्षता में अंतर महाविद्यालय एथलीट प्रतियोगिता का शुभारंभ हुआ, जिसमें मुख्य अतिथि विधायक व sports board chairman Kuldeep Dhankhar व सिंडिकेट सदस्य प्रोफेसर जयंत सिंह व प्रोफेसर RN Sharma व प्रोफेसर सुरेंद्र मीणा, शैलेश मौर्य, प्रभुदयाल व कोच मौजूद रहे। इस प्रतियोगिता में करीब 1200 एथलीट भाग ले रहे हैं। इस दौरान विधायक ने sports board chairman Kuldeep Dhankhar ने कहा कि खेलों में राजस्थान विश्वविद्यालय बेहतरीन परफॉर्म करने के विश्वविद्यालय को गौरवान्वित कर रहा है।
भाजपा नेता upenyadav ने भर्तियों में पद बढ़ाने की मांग की है। upenyadav ने राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ अध्यक्ष अशोक चौधरी ने गुरुवार को सचिवालय में अधिकारियों से मुलाकात की। अशोक चौधरी ने कहा कि upenyadav के साथ आज अधिकारियों से मुलाकात की, जिसके अंदर प्रथम श्रेणी शिक्षक और सेकंड ग्रेड में पदों की संख्या बढ़ाने की मांग की है। साथ ही रीट पात्रता की जल्दी विज्ञापन जारी करने के लिए भी बात रखी है। अधिकारियों ने आश्वासन दिया है कि फर्स्ट और सेकंड ग्रेड में पदों की संख्या को बढ़ाने पर विचार किया जाएगा। 19 फरवरी से शुरू होने जा रही चैंपियंस ट्रॉफी का भविष्य अब तय होने जा रहा है। आईसीसी की ओर से 29 नवंबर को सदस्य देशों की वर्चुअल आपात मीटिंग बुलाई गई है। इस आपात बैठक को बुलाने के पीछे की वजह है पाकिस्तान में खेली जाने वाली चैंपियंस ट्रॉफी में हिस्सा लेने के लिए भारतीय टीम का पाकिस्तान जाने से इनकार करना। ऐसे में अब आईसीसी की ओर से दो वेन्यू पर चैंपियंस ट्रॉफी का आयोजन करवाया जा सकता है। हालांकि पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए आईसीसी अब यूएई और अफ्रीका में भारत के मैच करवाने पर विचार कर रहा है। इसके साथ ही सेमीफाइनल और फाइनल को लेकर भी दो वेन्यू तैयार रखे जा सकते हैं। अगर चैंपियंस ट्रॉफी में भारत सेमीफाइनल और फाइनल का सफर तय करती है तो ऐसे में ये मैच यूएई और अफ्रीका में हो सकते हैं। राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ अध्यक्ष अशोक चौधरी सैकड़ों अभ्यर्थियों के साथ रीट शिक्षक भर्ती लेवल 2 को पूरा करवाने की मांग को लेकर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड पहुंचे। अशोक चौधरी ने कहा कि शिक्षक भर्ती लेवल 2 को लेकर असमंजस की स्थिति को साफ नहीं किया जा रहा है, जबकि 3 साल से युवा नियुक्ति का इंतजार कर रहे हैं। पहले आचार संहिता के चलते रीशफल परिणाम जारी नहीं किया गया, तो वहीं अब कोर्ट में यह भर्ती अटकी हुई है। ऐसे में जल्द से जल्द सरकार को शेडो पोस्ट क्रिएट करते हुए इस भर्ती में संशय की स्थिति को साफ करना चाहिए। इसके साथ ही अशोक चौधरी ने लेवल 1 का परिणाम जारी करने की भी मांग रखी। राजस्थान विश्वविद्यालय के माही गर्ल्स हॉस्टल में बुधवार रात नई वार्डन की नियुक्ति को लेकर छात्राएं विरोध प्रदर्शन पर बैठ गई। हॉस्टल परिसर में धरने पर बैठी छात्राओं ने विश्वविद्यालय प्रशासन में नई वार्डन में से नियुक्ति को तत्काल रद्द करने की मांग की है। वहीं देर रात से छात्राओं का धरना जारी है। छात्राओं का कहना है कि पूर्व में भी इस वार्डन के खिलाफ उन्होंने प्रदर्शन किया था, जिसके बाद उन्हें हटा दिया गया था। अब उसी वार्डन की फिर से नियुक्ति कर दी गई है, जो छात्राओं के हितों और भावनाओं के खिलाफ है। धरने पर बैठी छात्राओं का कहना है कि यह नियुक्ति विश्वविद्यालय के नियमों का उल्लंघन है। उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने बुधवार को नई दिल्ली में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी से मुलाकात कर उन्हें राजस्थान में राजमार्गों के विकास के लिए उनके द्वारा किए गए निरंतर सहयोग के लिए धन्यवाद ज्ञापित किया। पिछले 10 साल में केंद्र सरकार ने राजस्थान में सड़क तंत्र को मजबूत करने के लिए लगभग 1 लाख करोड़ के कार्यों को स्वीकृत किया है। दिया कुमारी ने उन्हें आश्वस्त किया कि राज्य में सड़क तंत्र को मजबूत करने के लिए स्वीकृति की गई विभिन्न योजनाओं को समयबद्ध क्रियान्वयन के लिए राज्य सरकार हर संभव सहयोग प्रदान करेगी। उन्होंने राजस्थान को सेंट्रल रोड तथा इंफ्रास्ट्रक्चर एंड CRIF से ज्यादा सड़कें स्वीकृत करने की भी मांग की। तो ये थी दिन भर की तमाम बड़ी खबरें। कल फिर से आपके साथ रूबरू होंगे, तब तक के लिए नमस्कार।